मुरे रामा, ओ मुरे रामा, ओ भोले जो गिया हो रा तो हरद्वाज की सुन कहानी, माता, पिता, पुत्र ज्यानी, आली ज्यानी रहली घरवई में पतो नारी नारी नहीं भी रहें बारती, अवो तन के लिए दै दिया तन अपना जूमिके नारी की भामना को जिगर में लिए, जीवन अपना बनाया चरन चूमिके नारी का दर जानर से भी उचा रहा, ग्यान सिखलाई चारो तरप घूमिके नारी से हारे नाराएण दै के बचान ज्यान तू फानी होता नहीं सूमके हाँ भीया एक बात मेरी सजनी गठिया लो चूनरिया मेरे गठिया लो चूनरिया मेरे तो एक बात मेरी सजनी गठिया लो चूनरिया में बिना पैसा कभी की जैबू बिना मोल कभी की जैबू एह माया की बचरिया में तो चंचल चपला चमके अबला की आचरिया में तो चंचल चपला चमके अबला की अचरिया में चंचल चपला चमके अबला की अचरिया में के गुलसन की की अरिया में ए भाईया कई दिना कभूखा बाबा एक उजारी था घुमते गईले जहां गाउं एक भारी था गए बाबा जी कोई वेद नहीं पाया है घुम के चारो तरफे आवाज एक लगाया गए चार दिन से भठी जल रही मेरी भाईया लकडी डालो इसमें देर न करो भईया ओ महात्मा सुबह से संजा तक चार चक कर उस छेत्र में लगाया कि भठी जल रही मेरी चार दिना से कोई लकडी डाल दो लकिन कोई बास समझा नहीं कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में कोई पागल समझता है वह मुर्खा नगरिया में साम हो गई सुर्जेस्त हो गया कोई नहीं समझ पाइस कि ये महातमाया लोग सोचन कोई पागल घूम रहा कि दरवाजा लोगों ने बंद कर लिया सुने वाले मित्र जरा समझें इस बात के लिए खाए सहनाई बाजी बदला सिल्सिला तूलन झारं करं धर्मा कर्थ बस चाई बिला Monsieur पूरे परिवार में हर अद्वाज में उसी गाउं में एक दुलहन ग्यानवान रही अपने सास स्थुर के भोजन कराई के अपने दुलहा के भोजन कराई के आपने हिस्सा भोजन चूला पर रखे कितने में महातमा पहुंचे कराई भठी जलता कोई लकडी डाल दू थो दुलहन बुलावता अरे देखताई दुलहनी आगयल पहिचान बाबा से कहलाग मधुरी जबान बाबा यावा बाबा यावा बैठा हमरे मतां मजे मजे बोलाई लागिन बाबा गी अनिया अठी यलत लकडी डाल दुलहनिया अरे बतिया न समझे कोई न जवान ग्यानी दुलहनिया तू रत गईलेचा ग्यानी दुलहनिया तू रत गईलेचा ओ दुलहन जान गई बाबा सुर्जेस्त हो गई समय आठ वजिकबा बाबा के बैठावता उस दुलहन के ससूर सास दुलहा नाराज हो थें लेकिन बोलत नहीं हैं कि देखो मेरी पतोहू का करती है तो गुजरिया बोली हाई बाबा से जट दे बाबा के असनवाल गवलिन जट दे बाबा के असनवाल गवलिन ओ दुलहन ओ बाबा के लिए जब आसन लगावताईन तो बाबा आव जट दे गुजरिया असनवाल गवलिन ओ जरते जल्दी में भोजनवाल गवलिन जरत दाल भात रोटी सबजी सब बिचारी लई आएकर रखता ओ कर दुलहा ओ कर सास असुर नाराज हो थे इनकी चीन पहिचान नहीं पूरा छेतर पूरा गाउं नहीं खिलाई थे लेकिन मेरी पतोहू पता नहीं पर नहीं बरदास्व बाबा के जब भोजन खिलाऊ था जरत जरत लई आएकर अरे नजरिया देखाई हाई बाबा के नजरिया नजरिया देखाई नजरिया नजरिया बाबा भोजन शुरू कर दिया जब दूचार कवर खाए तक कहें दुलही ने एक ठी बात अवर हमके बताए गया ओकर साथ ससूर ओकर दुलहा बड़े ध्यान से बात सुनत हैं समझत हैं कि मेरी पतोहु क्या कर रही है बाबा जब चार पांच कवर खाए पानी पिये कहें दुलही ने एक बात बताए दे दुलही कहें का बाबा बाबा कहें बासी की ताजा भोजन वाना बाबा कहें दुलहन एक खाना बासी या की ताजा नार कहें बाबा का पूछत है बाबा कहाएं ताजा की बासी भोजनवान नारि कहाएं बासी हो आइ मानले कहानवान ओ करसा ससुर बड़ा नराज होता हैं दुलहा भी बहुत नाराज होता कि वह जरत जरत खाना खाय रहा है महात्मा मेरी आउरत भी पगलाई है ताजा भोजन के बासी बतावता बात काया लेकिन बाप कहा बेटे से बेटा बोलो नो देखो इसका आखिर में अंत का बोलत कायं अंत निकरत कहना भी बार अरे मुखरिया बेखाई हाई बाबा क है दुलहन मुह देख रही है अब देखते देखते बाबा कहां दुलहन एक बात हमके और बताई जब चार छक का और फिर खाए पानी पिया दुलहन एक बात हमके बताई दे कहां का बाबा बाबा पूछ थैं केतनी उमर दुलहीं दे तुना बतायो केतनी उमर दुलहीं तब तो अदुलहीं के सास असुर बहुत नाराज होता है ओकर दुलहा भी नाराज होता कि खाना खाएं एक दाई बासी औ ताजा पूछें अब उमर देखत हैं उमर पूछत हैं का बाता दुलहा ओकर कहाता दुलहीं के मालूम होता है साधू महातमा नहों इकोई धोंगी है इकोई धोंगी पंडित है बाब बोला नहीं बेटा देखो अंत में होता का है बाबा पूछत हैं केतनी उमर वा दुलहीं तो हार तो मजे मजे बोले लागिन बारी बाहू आरिया छए साल के होई गई बाबा हम रहूं मारिया छए साल के नावए सुनते तो दुलहाओ कर लाग उठे बैठे ये बाप रे बाप ये महातमा कोई जादू कर दिया है मेरी अवरत बीच पचीस साल से कम उमर नहीं नहीं तो छए साल बता हुआ था बाप रे बाप महातमा फिर खाता है खाना दुलहीन से पूछें कितनी उमर बाप कहें बाबा च्छा साल को उमर बाप अरे बैठा बा महारे के दुलहारी सी आई रे कितनी उमरा दुलहीन अरे बाप रे बाप छे साल को उमर सुनते दुलहा उकर गरम बाप फिर दुछार को और खायन महातमा कहां दुलहीन एक बात आऊ और बताऊ कहां का बाबा कहां सास सुरक अपने उमर बताऊ अरे सास स सुरक दुलहीन एक ने उमर बताऊ अव दुलहा का उमर अपने साही समझावा दुलहीन अपने सास स सुरक उमर बताऊ अपने दुलहा को उमर बताऊ अदुलहा बैठा गरम बा लेकिन बाप रोकत बेटा बोलो कुछ देखो अंत में का होता है सुने वाले मित्रेत नहीं नहीं तो दुलहीन कहत काहाईं तीन महीना का दुलहा हमार बाबा हम देई बतायो के तनी उमर अपने अपन उमर छष साल के अपने दुलहा को उमर तीन महीना का तब दुलहा कहत अपने बाप से कि पिता जी अब हम मार बुख बाब बोला नहीं बेटा पूरी बात समझो आखिर होता का है ठेक है महात्मा कहत हैं तोहार उमर छष साल के तोहरे दुलहा को उमर तीन महीना का पने साथ ससुर को उमर बताऊँ तो दुलहीन कहत था इन कि पनर दिन का सासु बाबा माना हमरी बतिया अरे पनर दिन का हमार सासु बाबा माना हमरी बतिया असा सुरू जन मना ही लेले ले इधर रतिया इतना सुनता इतब बिटवा कहता दुलहीनी के दुलहा कहता काका पिता जी अब हम न मानब जरूर मारब उठा माराई बदे जब चल देश खिसी आएक माराई बदे इतने महत्मा पानी पीक चल दिया पहुच के घरे में लगा माराई मार के दस बजे रात घरे से निका रहता मार के घरे से निका रहता तब दुलहीन बड़ा दुखित होई के रोह था बुढ़वा बाप बोला मारो न बेटा न घर से निकारो इसके वापस बैठाए लो पूछो आखिर बात ऐसन भय का ही थोड़ी दुरिया मार के पहुचाए के फिर पकड़ लई आए दुलहा घरे में पूछा था कि हमके साब साब बतलावा ओमरे जी कभर मटावा सदुआ भूचा घरे में कर लेबत आई सहनाई बाजी बदलावा दुलाहिन रोवता कि यही बात आप पहले पूछ लहे होते हैं मारें हमके हमार पूरी सरीर कापवाता डर के मारे आप मारिक तब हमसे पूछ थाएं मर्द बोला कि याखिर तनी बात आईसन भय काही ताजा खाना के तैबासी काहे बताए का बाता आपन उमर छस साल बताए हमार उमर तीन महीना बताए हमारे माता का उमर पंदरद दिना बताए हमारे बाप के कहा थे पैदाई नहीं भय नहीं इसन भग काहे तब दुलहें रोवता बड़ा दुखी थोई के रोवता मधुरी जबानिया से बोले बारी धनिया काहे रिसिया आई गई ले बलमू हमसे होई गे कावन कसूर हो काहे रिसिया आई गई ले बलमू दुलहा बोला कि पूरा गउन नहीं जब उस महात्मा के पूछा तुमने के ओ खिलाई के ओ ऐसी बात की तुलहा रोई के खाता कि गवनाका तो हरे कोई भेद न जानी गवना का तोरे कोई मरम न जानी उतरहलिन महातिमा सुनय सली ब्रह्म ग्यानी काहेरी सी आई गईले बलन समझे नाहीं बतिया जरूर हो काहेरी सी आई गईले बलन जमझे नाहीं बतिया जरूर हो काहेरी सी आई गईले बलन जमझे नाहीं बतिया जरूर हो काहेरी सी आई गईले बलन दुलहा बोला ठीक है ब्रमग्यानी थे ए बात सच है लेकिन खाना ताजा रहा तो तुम बासी क्यों कहा मर्द बोले सुन ले हमरी गुजरिया और खाना रहा ताजा बासी कस कैलियो जी करिया दुलहिन कहे आप तो बतिया इन समझ है इबासी ताजा का सवाल इसलिए बतावा कि जबसे हम आपके हिया साधी भई आए और तब से अब आप एकव पैसा कमाई नहीं कर रहे हो न एकव पहुआ या नाज पैदा कर रहे हो न कहीं से कमाई न धमाई न या नाज न पानी इसा बाबा का कमाई या यह बदे हम बतावा की बासी या यही बदे सैया हम कहली बती या लेकिन समझे न हमके मार ला गया दिरतिया काहरी सी आई गई ले बलम। भगती न समझे बरपूल हो काहरी सी आई गई ले बलम। लेकिन समझे बरपूल हो काहरी सी आई गई ले बलम। आप समझे नहीं जब से आप कहीं आये और तब से बाबा कमाई या जब तक बाबा कमाई ही तब तक बाबा कमाई बासी बाद। जब तु कमाई लग बै यही जगहें पर आउरत ग्यान देता। ग्यान कहा थी न ग्यान के खतम करने की बाद। जैसे बत्ती जल थते अधेरा हट जात थ वो इसे जब ग्यान मिले थते अध्यान हट जात थ आउरत ग्यान देश के आप पहचान करिये तो मर्द बड़ा निदर्द तहा उब बोला के अच्छा मान लहियां तक बास सही बाद उमर वाली बाद बताओ। तु अपने के छे साल हमके तीन महीना माता पंदर दिना अब पिता पैदाई नहीं तो आउरत हसी कि बाद बारे स्वामी जी समझ ले यह बात अरे मधूरी जबानिया से बोले दूलहनिया सुनिला सजनवातनी बतिया रे हमाँ सुनिला सजनवातनी बतिया हो हमाँ मर्द बोला कि अपने के छे साल का ही बताओ अरे चड़ली जवानिया में कैलू नखी अलिया गोरी चड़ली जवानिया में कैलू नखी अलिया गोरी अरे बीस बाई साल काई बाटाई उमरी तुहार अरे मधूरी जवानिया से बोले बारी धनिया हो रामा मधूरी जवानिया से बोले बारी धनिया हो रामा सुनी ले के दुनहा राजा बत्या वे अमार अरे सुनी ले बलम आतनी बत्या हो रामार शाय साल हम के लिए हो गई ले गियनवा राजा अरे आतमा परमातमा से जब भाईली दीदार आतमा परमातमा से जब हो गई दीदार 22 साल का हमार उमर बार लेकिन 6 साल हमके ग्यान लहे होई गे जब सत्गुरू से ग्यान मिला तब प्रभू परमातमा का पहचान मिला तब हम सोचा कि दुनिया में हम अब पैदा भये अरे तीनी माहतो हो उकेली है भगियानवा बाला अरे संहत बीना तु भूली गईला दी लेता संहत बीना भूली गईला दी लेता संहत नहीं पाये संहत नहीं किहे एक घरी आधी घरी आधे में कचुआध तुलसी संहत साध की कटत कोटी अपराद अपन रदीना बुड़ा जी के लिए भगियानवा अपन रदीना बुड़ा जी के लिए भगियानवा पर कव अ मेरे हायरा बहुत समुझा वा बाबा नं लियान किलणवा अपने बुड़ा जी के लिए भगियानवा अणकी जीवन आहकदम हो गईली वेकार अरे गुलेशन में खिले गुलाजार मी तवा भगती भामाना का जागी तपाहार मी तवा नारी से अनर नर से नारायन कहाई तपिया गरीवन का करई से वकाई अरे खाली नाही रही आई भंडार मी तवा भगती भामाना का जागी तपाहार मी तवा अरे लिखते राम सुमेल दुफानी सच्चा गुरू में नाही बाब्याई मानी सहनाई बाजी बदला सिल्सिला अरे राम कालाथ गावत आई गाई बुढाई सहनाई बाजी बदला सिल्सिला प्रद्वार्वाल्टा वादाई जई उड़ाई गार्भाई जद्वार्वा इध्मुर्ण जिला तो जिला हो तुझाना मानना